हेलो बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोग presentation Package के बारे में पढ़े थे। इस वीडियो में हम लोग उसी presentation Package के कुछ फीचर्स के बारे में और पढ़ेंगे। जैसा अभी आप देख पा रहे हैं कि कंप्यूटर आपका ऑन हो गया है, तो इसे हमें सबसे अभी presentation package PowerPoint open करना है। तो Open करने के लिए स्टार्ट बटन है, स्टार्ट बटन पे क्लिक करते हैं। स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस मिल गया, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसमें हम लोग सर्च करेंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस powerpoint, ठीक है। इस पर क्लिक करते हैं तो आपका presentation Package यहाँ दिख रहा है, presentation one Microsoft PowerPoint, PowerPoint आपका Open हो गया। ये एक नॉर्मल तरीका है। दूसरा तरीका एक रन विंडो की मदद से हम लोग Open करने का है, ठीक है। तो उसको भी देखते हैं। इसको अभी ये क्लोज कर दे रहा है, ठीक है। ये क्लोज बटन है, बताया गया था पिछले वीडियो में। क्लोज बटन है, इस एप्लीकेशन को क्लोज करने के लिए यूज़ किया जाता है। क्लोज करेंगे, क्लोज हो गया, ठीक है। कीबोर्ड में एक विंडोज़ की होता है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। विंडोज़ की के साथ आर बटन प्रेस करना है। जब आपको दो की एक साथ प्रेस करना हो तो उसके लिए पहले पहले वाले की को प्रेस करके होल्ड करते हैं और उसके बाद दूसरे की को प्रेस करते हैं, तब दूसरे की को रिलीज़ करेंगे और बाद में पहले वाले की को रिलीज़ करेंगे। को रिलीज़ पहले नहीं करना है, ठीक है। तो विंडोज़ are एक साथ प्रेस करना है। विंडोज़ बटन प्रेस करने के बाद आर बटन प्रेस करेंगे तो आपको ये रन विंडो Open हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपको नाम लिख रहा है, इसको मिटा देते हैं और इसमें आपको लिखना है powerpoint. स्पेलिंग होगा P O W E R P N T, बिना स्पेस के, ठीक है। और उसके बाद ओके या इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ये आपका powerpoint Open हो जाएगा। देख रहे हैं, क्लियर। इसको फिर से देखते हैं, क्लोज कर देते हैं। फिर से आप इस विंडोज़ are press करेंगे, रन आएगा। इसको मिटा दिए, फिर से लिखेंगे PowerPoint P O W E R P N T, clear. अब इसको ओके पे इंटर बटन प्रेस करेंगे या ओके पे क्लिक करेंगे, दोनों में से आपको ये powerpoint Open हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अभी जो आपको पहले से Open था फाइल, जो लास्ट वीडियो में हम लोग जो फाइल बनाए थे, जो presentation बनाए थे, उसको Open करना है। तो ये आपको बताया गया था कि ये ऑफिस बटन है, ऑफिस बटन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ये कुछ ऑप्शंस है, जैसे new, open, save, save as, ये सब बताया गया था। जैसे न्यू है, अगर आपको कोई नया presentation Open करना है, क्रिएट करना है, तो उसके लिए हम लोग न्यू ऑप्शन का यूज़ करते हैं। Open ऑप्शन पहले से save, कंप्यूटर के अलग-अलग लोकेशन पे जो आपका presentation save है उसको Open करने के लिए ये Open ऑप्शन यूज़ किया जाता है। save, जो भी आपका presentation है उसके जो भी चेंजेज आप कर रहे हैं उसको save करने के लिए save option. Save as option आपको सेम जो भी डॉक्यूमेंट आप Open किए हैं, presentation जो Open किए हैं, उसमें उसी presentation को किसी दूसरे नाम से save करने के लिए हम लोग save एज का ऑप्शन यूज़ करते हैं। प्रिंट ऑप्शन, presentation जो भी ये स्लाइड्स है इसको प्रिंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और लास्ट में इधर आता है क्लोज। तो क्लोज बटन जो है, ये क्लोज बटन ये जो presentation Open था उसको क्लोज करता है। क्लियर। और यहाँ पर है exit powerpoint. Exit powerpoint से क्या होता है कि ये जो एप्लीकेशन Open है वो एप्लीकेशन क्लोज होगा। क्लोज बटन से जो presentation Open है वो प्रेजेंट, जो डॉक्यूमेंट या presentation जो आपका Open था वो क्लोज होता है। क्लियर। तो यहाँ Open, उसके अलावा यहाँ पर भी कुछ रिसेंट डॉक्यूमेंट का नाम रहता है, जितने भी डॉक्यूमेंट आपका Open रहेगा सबका यहाँ पर आपको लिस्ट दिखेगा कि रिसेंट रिसेंटली आपने किन किन डॉक्यूमेंट को Open किया है। तो जैसे उस दिन हम लोग फर्स्ट को किए थे तो यहाँ से भी क्लिक करके हम लोग Open कर सकते हैं या फिर हम लोग Open बटन का यूज़ करेंगे। क्लिक करते हैं, ये आपको Open हुआ। आपका डॉक्यूमेंट कहाँ save है आप इस लोकेशन को सर्च कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट में save होता है तो आपका डॉक्यूमेंट सामने Open है और यहाँ पर आपको दिख रहा है फर्स्ट। तो इस फर्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, Open पे क्लिक करेंगे तो ये आपको Open आपके सामने हो गया। फर्स्ट यहाँ दिख रहा है, फर्स्ट Microsoft PowerPoint. ये हम लोग उस दिन तीन स्लाइड्स इसको कहते हैं और ये स्लाइड्स पेन है। क्लियर। तो इस स्लाइड पेन में तीन स्लाइड है, तीन स्लाइड हम लोग उस दिन ऐड किए थे। इसी से अब कुछ और आगे हम लोग बनाते हैं। जैसे कि ये जो presentation है इसको हम लोग presentation इसको मिटा देते हैं, इसमें हम लोग स्कूल का नाम लिखते हैं। इसके नीचे जो ये सब यहाँ पे सब टाइटल लिखते हैं। मान लीजिए आपको क्लास लिखना है तो यहाँ पे हम लिख दिए क्लास, या फिर स्कूल का एड्रेस लिख देते हैं। ठीक है। दूसरे स्लाइड पे आते हैं। जैसे इस, इस स्लाइड में ये काम कर रहे थे, इसका एक छोटा रूप यहाँ सब चीज़ दिख रहा है, यहाँ पे जो जो आप चेंज किए सब यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है। अब इसमें आते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो ये स्लाइड आपका Open हो जाएगा। ठीक है। अब इसमें हम मान लीजिए कि हम क्लास वाइज लिखते हैं, जैसे कि आपका लिखे फाइव। ठीक है। अब इसमें जो आपके क्लास के स्टूडेंट्स हैं उन स्टूडेंट का नाम लिखते हैं।
क्लियर। अब इसमें कुछ नाम लिख दिए हैं। अब अगले स्लाइड पे आते हैं। इस ये स्लाइड है। अब इसमें कुछ हम लोग स्कूल आपके जो सब्जेक्ट टीचर हैं उसका अगर नाम हम लिखना चाहते हैं तो यहाँ लिख दिया, इसका हेडिंग डाल देंगे, जैसे यहाँ लिख दिया टीचर या फिर our teacher, our teachers. ये तो अभी देखिए तीन स्लाइड है, तीन स्लाइड में हम लोग ऐड किए। फिर अगर आप चाहते हैं कि इसके अलावा और दूसरा स्लाइड ऐड करें इसके बाद आप चाहते हैं, या फिर आप इसके सीक्वेंस को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे ये जो थर्ड स्लाइड है ये आप चाहते हैं सेकंड पे लाना, तो इसको आप क्या करेंगे, इसको क्लिक करके होल्ड करके और ड्रैग कर देंगे। कहाँ ले जाएंगे, टू के ऊपर ले जाके छोड़ देंगे। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि क्या है, पहले ये स्कूल का नाम वाला था, उसके बाद सेकेंड स्लाइड ये हो गया और थर्ड स्लाइड ये है। क्लियर। अब चाहते हैं थर्ड स्लाइड के बाद कोई दूसरा स्लाइड ऐड करना, तो आपको बताया गया था कि यह न्यू स्लाइड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। जैसे यहाँ दो ऑप्शन है, न्यू स्लाइड ये आइकन है और यहाँ न्यू स्लाइड लिखा हुआ है। तो जो अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो जहाँ पे आप ऐड करना चाहते हैं उससे पहले जैसा लेआउट रहेगा स्लाइड का वैसा ही ऐड हो जाता है। तो एक बार इस पर क्लिक किए, देख रहे हैं यहाँ चौथा स्लाइड आ गया और इस जैसा लेआउट इसका था थर्ड वाले का वैसा ही लेआउट इसका भी आ गया, ठीक है ना। अब इसको अगर मिटाना है तो इस स्लाइड पर राइट क्लिक करेंगे और इसमें डिलीट स्लाइड है, डिलीट स्लाइड किए, ये मिट गया। अभी तीन स्लाइड ही हैं, ठीक है। फिर से आपको ऐड करना है तो अभी यहाँ पर हम आइकन पे नहीं जा करके न्यू स्लाइड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसमें क्या है, कुछ लेआउट है इसका, ठीक है। जैसे ब्लैंक है, इसमें ऐसा लेआउट है, सबका अलग अलग लेआउट है। आप चाहते हैं कि इस टाइप का लेआउट रहे, ठीक है ना, बस एक हेडिंग रहे और नीचे खाली रहे, तो इस पर क्लिक करेंगे, ऐसा आ गया सामने, ठीक है। इसमें मान लीजिए हम इमेजेस डाल दे रहे हैं, इमेजेस, तो आप ये इमेजेस आप रिप्रेजेंट करेगा आपके स्कूल के इमेज को, ठीक है। या अगर आपको इमेज इंसर्ट करना है, जैसे अभी आपको इंसर्ट में गए, यहाँ होम टैब है, उसके बगल में इंसर्ट टैब है, इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे और इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद इसमें आपको ऑप्शन आता है Picture, clip art, album, shapes, तो ये सब अलग अलग है। जैसे कि ये पिक्चर पे क्लिक करेंगे तो अगर आपके कंप्यूटर में पिक्चर है तो उसको इंसर्ट करने कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ऐसा कोई इमेज नहीं है कि इसमें इंसर्ट किया जाए, तो हम इसमें क्लिप आर्ट पे जाते हैं, ठीक है। क्लिप आर्ट पे क्लिक करेंगे, इधर Open होगा, गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ दिख रहा है बहुत सारा इमेज आ रहा है, ठीक है। इसमें मान लीजिए स्कूल बस का एक इमेज है, इसको ड्रैग यहाँ ले लिए और इसको उसके बाद ड्रैग करके आप अपने ज़रूरत के हिसाब से जैसा रख, रखना चाहते हैं, बड़ा छोटा, वैसे भी हम इसको अरेंज कर सकते हैं। कोई भी यहाँ सर्च करते हैं स्कूल, स्कूल से रिलेटेड कुछ क्लिप आर्ट है क्या, कुछ स्कूल का फोटो तो है, हम्म ठीक है। आप इसको अपने ज़रूरत के हिसाब से इसको बड़ा छोटा या फिर अपना साइज़ बदलना है, जगह बदलना है, एक पिक्चर को दूसरे पिक्चर के ऊपर रखना है, वो भी हम लोग कर सकते हैं। जैसे ये पिक्चर को मान लीजिए यहाँ ले जाना है तो यहाँ पीछे छिप गया है, ठीक है ना। तो इसको ये जब इस पर क्लिक करते हैं तो एक फॉर्मेट नाम का टैब होता है। जैसे कि बाहर क्लिक किए, देखिए यहाँ पे कोई फॉर्मेट नाम का टैब नहीं है, लेकिन इस इमेज पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं फॉर्मेट नाम का टैब अपने आप आ जाता है। इसी में यहाँ पर आता है bring to front, bring to back, ऐसा है ना। तो इसको ब्रिंग टू फ्रंट करते हैं तो ये क्या होता है, पिक्चर जो है ये इमेज आपके सामने आ जाता है, इस इमेज के ऊपर आ जाता है, समझ रहे हैं ना। तो ऐसे करके भी हम लोग अपने presentation में इमेज को इंसर्ट कर सकते हैं। सेम प्रोसेस है, इंसर्ट पे जाना है, पिक्चर पे क्लिक करना है, पिक्चर सेलेक्ट करना है या फिर क्लिप आर्ट करना है, वैसे कर सकते हैं। उसके बाद ये शेप्स है, शेप्स में भी बहुत सारा डिजाइन है। जैसे यहाँ पर देखिएगा इसके नीचे में ये जो ड्रॉप डाउन एरो दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अलग अलग टाइप का ऑप्शन है, इसको जिसको आप सेलेक्ट कर, मान लीजिए ये करना है तो ये करके इसको उसके बाद ड्रैग करेंगे, क्लियर। तो अपने ज़रूरत के हिसाब से हम इसको अपने अपने कई सारे ऑप्शंस हैं, उन ऑप्शंस का हम लोग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो भी हम लोग चेंज करते हैं उस चेंज को हम लोग को save करना होता है। जैसे ये इतने सारे किए, पहले नहीं था, तो उसमें ऑफिस बटन पे क्लिक करते हैं और save पर क्लिक करते हैं। जैसे ही save पर क्लिक करेंगे तो ये क्या होगा, ये आपको जिस नाम से, आपसे नाम नहीं पूछा, जिस पहले ही ये फर्स्ट नाम से save था इसलिए उसी में जा कर के वो save हो गया। क्लियर।
देख रहे हैं। अब उसके अलावा एक व्यू है, इसमें हम लोग इसके ले जो भी फॉन्ट है फॉन्ट को भी बदल सकते हैं। जैसे ये पहले वाले स्लाइड पे क्लिक किए, अब ये होम टैब पे जाएंगे, होम टैब पे गए, इसको सेलेक्ट करेंगे। जैसे ये सरस्वती शिशु मंदिर सेलेक्ट करने के लिए आपको बताया गया है कि माउस को क्लिक करके होल्ड करते हैं, यहाँ ले गए और इसको ले जा करके होल्ड करके ड्रैग करेंगे तो ये पूरा सेलेक्ट हो गया, ठीक है। अब इसमें जो ये ऑप्शन है, ये फॉन्ट का ऑप्शन है, ये साइज़ बढ़ाने के लिए ये फॉन्ट का है अलग अलग। जैसे कि जैसे ही आप माउस को किसी फॉन्ट पर ले जाएंगे तो आप पीछे बैकग्राउंड में देख रहे हैं कि उसका जो डिज़ाइन है वो बदल रहा है। तो आपको जैसा मन है, जैसा आप अपने presentation में रखना चाहते हैं उस तरीके से भी आप उसको सेलेक्ट, बहुत सारा डिज़ाइन है, आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। क्लियर। इसको भी हम बदल देते हैं। उसके नीचे ये बोल्ड है, इटैलिक है, अंडरलाइन है, ये सब फॉर्मेटिंग का ऑप्शन है। इसको बोल्ड करना चाहते हैं बोल्ड हो जाएगा, है ना। उसके अलावा कलर चेंज करना है, कलर भी चेंज हो सकता है, अलग अलग कलर है, जिस कलर का आप चाहेंगे, आप रेड रखना चाहते हैं रेड पे रख दिए, ठीक है। बोल्ड हटाना है, जैसे अभी ये है, ठीक है, इसको हटाए, अभी फिर से इसको सेलेक्ट करेंगे और इसको जैसे ये जो येलो डॉट दिख रहा है इसका मतलब ये सेलेक्ट है, यानी बोल्ड है ये। अब इस पर फिर से क्लिक करेंगे तो ये क्या होगा, ये बोल्ड हट जाएगा, ठीक है। इस पर सेलेक्ट किए, बोल्ड किए, अंतर दिख रहा है, क्लियर। इसको चाहते हैं यहाँ इटैलिक है, इटैलिक करेंगे तो तिरछा हो जाएगा, अंडरलाइन करेंगे अंडरलाइन हो जाएगा, ठीक है। अभी आप देख रहे हैं कि इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देख रहे हैं बोल्ड नहीं है, इटैलिक और अंडरलाइन है। इस पर आप क्लिक करके इसको सेलेक्ट करके और इस पर दोबारा से टच करेंगे तो ये क्या होगा, वो नॉर्मल हो जाएगा, क्लियर। ये सब फॉर्मेटिंग अब में आता है। आप अलग अलग स्लाइड में जितने भी कंटेंट आपके हैं वो सभी को हम लोग इसमें चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अभी इसको क्लोज करना है तो क्लोज करने के लिए मान लीजिए आपका पीरियड समाप्त हो गया, आप इसको क्लोज करना चाहते हैं, क्लोज बताया भी गया है, ऑफिस बटन पे जा कर के एग्जिट powerpoint करेंगे तो ये पूरा जो सॉफ्टवेयर है ये क्लोज हो जाएगा। क्लोज करेंगे तो ये जो presentation आपका Open है वो सिर्फ क्लोज होगा, सॉफ्टवेयर क्लोज नहीं होगा। और ये क्लोज बटन है, इस क्लोज बटन से भी क्या होता है, ये जो विंडो है वो क्लोज हो जाता है। अगर आपका पूरा जो भी जब आप क्लोज कर रहे हैं उस समय तक आपका पूरा save है तब, अगर save नहीं है तो वो आपसे पूछेगा। जैसे कि अभी हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपसे पूछ रहा है कि क्या इसमें आप चेंज जो भी किए हैं उसको save करना चाहते हैं, अगर हम नो पे क्लिक करें, नो पे क्लिक कर दिए तो क्या हो गया, ये क्लोज तो हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि हम लोग क्लोज बटन पे क्लिक करते हैं। दोबारा से Open करते हैं, विंडोज़ आर पे क्लिक करेंगे, powerpoint लिखा हुआ है, इंटर बटन प्रेस करेंगे, ये Open हो गया। फिर से उसको Open करना चाहते हैं तो ऑफिस बटन पे क्लिक किए और यहाँ पे फर्स्ट है, फर्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये तो Open हो गया। लेकिन अभी जो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हम इसको चेंज किए थे, इसको रेड किए थे, इसको, इसका फॉन्ट बदले थे, वो चेंज नहीं हो पाया। ये सब चेंज जो था वो सब दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि हम यहाँ तक, यहाँ तक इमेज डाले थे, यहाँ तक इसको save कर दिए थे, लेकिन इसके बाद जो फॉर्मेटिंग किए थे उसको save हम लोग नहीं किए थे, ठीक है ना। इस कारण से कोई जब भी आपको चेंज करना हो तो चेंज करने के बाद हम उसको save करना पड़ता है, तभी जा कर के वो आपके कंप्यूटर में save होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में अभी इतना ही। इसी चीज़ को आप लोग बार-बार देखेंगे और फिर हम लोग कुछ और फीचर के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, ठीक है।